नमस्कार मैं आसीब सराथ उत्राखंड के उत्तरकाशी टनल हाथसे में फसे 41 मजदूरों को बीते शाम बाहर निकाल लिया गया है इस खबर से जहां पूरे देश का माहौल खुशनुमा था वहीं जहारखंड के एक मजदूर के घर की खुशी पिता के मौत के साथ ही दुख के आगोश में दफन हो गई एक तरफ घर का बेटा मौत को मात देखकर घर लोट रहा था वहीं दूसरी तरफ बेटे के इंतजार में बैठा एक बूढ़ा बाप सदमे को जेल नहीं पाया और जिंदगी को अलविदा कह दिया यह दर्दना कहानी है टनल हाथ से में फसे जारखन के पूरवी सिंभुम जिले के बाकी शोल पंचाथ इस्थेत बहादा गाउं निवासी भक्तू मुर्मू की उसके बाहर निकलने का इंतजार कर रहे सतर वर्षिय पिता बासेत और बारसा मुर्मू की मंगलवार को सदमे से मौत हो गई बताया गया कि सुभा आठ बज़े नाश्था करने के बाद भक्तू के पिता बारसा मुर्मू अपने दामाठ ठाकरा हंस्था के साथ आंगन में खाट पर बैठे थे अचानक वो खाट से नीचे गिर गए और उनकी मौत हो गई दामाट ठाक रहांस्ता ने इसकी जानकारी घर के बाकी सदस्यों को दी बता दे कि भक्तु मुर्मू का बड़ा भाई रामराय मुर्मू रोजी रोटी के लिए चेन्नाई गए हुए हैं वहीं दूसरा भाई मंगल मुर्मू दूसरे गाउं में मजदूरी करने गया था घटना के वक्त घर पर बास्ते मुर्मू की पत्मी पिती मुर्मू बेटी और दामात थे परिवार के मुताबिक भक्तु मूर्मू के टनल में फसने की सूचना परिवार को गाउं के सोंगा बांडरा ने दी थी वह भक्तु के साथ वहां काम करते हैं टनल हाथसे के दोरान सोंगा सुरंग से बाहर थे इस बीच भक्तुगे घरवालों की शिकायत है कि 12 नमंबर के बाद से कोई भी प्रसाशनिक अधिकारी उनसे उनका हाल चाल तक नहीं पूछने आया इधर हर दिन निराशा जनक सूचना मिलने से पिता बास्ते मुर्मू सदमे में चले गए बताया गया कि बास्ते की मौत के बास्त्रही पत्नी पिती मुर्मू सदमे में हैं बता दे कि 400 घंटे तक चले इस बचाओ अभ्यान के बाद सेल क्यारा सुरंग में 17 दिन से फशे सभी 41 मज़ूरों को मंगलवार की शाम बाहर निकाल लिया गया है अगर आप चाहते हैं कि हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बिना देरी के मिलता रहे तो आप इस चैनल को फॉलो और सब्सक्राइब जरूर करने हैं बाकि आप हमारे काम को लेकर कोई सुझाव हमें देना चाहते हों तो कमेंट बॉक्स में आप 17 मंत्रित हों इसके अलावा हमारे वीडियो आपको अलग-अलग ठिकानों जैसे फेस्बुक, इंस्टेग्राम, ट्विटर पर भी देखनी को मिलेगे जिसके लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दिये गया हैं, शुक्रिया